नमस्कार दोस्तों, मैं हूं एसपी शर्मा, आप देख रहे हैं green garden channel. Green garden channel में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा gerbera फ्लावर प्लांट की केयर आप Rainy season में कैसे करेंगे। आपके पास अगर gerbera फ्लावर प्लांट है तो इस वीडियो को आपको पूरा देख लेना चाहिए। देखिए बहुत ही ब्यूटीफुल कलर है, ऑरेंज कलर का है और एक रेड कलर का है। Gerbera फ्लावर प्लांट एक ऐसा प्लांट है, ये साल भर फ्लावरिंग करते रहते हैं। मेरे पास कुछ सिंडर मीडिया में भी लगा हुआ है, उसमें भी फ्लावर है और सॉइल मीडिया में भी है। अभी कुछ बात आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। Rainy season में अगर बारिश की पानी लगते हैं पॉट में तो देखिए पॉट की हाल ऐसे होते हैं। ऊपर से ये देखिए काई जम चुके हैं और सॉइल काफ़ी ज़्यादा गीली है। मेरे पास बहुत अच्छा शेड नहीं है, इसलिए मैं ज़्यादा शेड के अंदर इसको नहीं रख पाया। उसके बाद भी मेरा फ्लावर प्लांट ठीक है। और सेकंड प्लांट ये देखिए, आपके पास अगर gerbera फ्लावर प्लांट है तो आपको डेली फ्लावर प्लांट को थोड़ा सा देखभाल करते रहना है। ये देखिए कुछ लीफ यहाँ पर देख रहे हैं, ये ड्राई हो चुके हैं। ये लीफ को आपको अलग कर देना है। ये लीफ को अलग करने के लिए आपको एक सीजर लेना है, स्टेराइल सीजर लेना है और ऐसे करके आपको कट कर देना है। ये देखिए ऐसे करके कट कर देना है। इनकेस अगर ये लीफ अगर हमारे प्लांट में रहेंगे तो धीरे धीरे करके ये नीचे, ये देखिए इस जगह पर जहाँ से ये फिर से स्टिक आ रहा है, फ्लावर की स्टिक आ रहा है और एक फ्लावर ये खिला हुआ है, तो इस जगह पर क्या होगा, धीरे धीरे करके फंगस का अटैक होगा और हमारे जो फ्लावर प्लांट है, हमारे फ्लावर प्लांट धीरे धीरे करके मर जाएंगे, ख़त्म हो जाएंगे। इसलिए कोई भी ड्राई लीफ या इन्फेक्टेड लीफ हमारी फ्लावर प्लांट की पॉट में नहीं होना चाहिए, उसको अलग कर देना चाहिए। और कोई भी लीफ अगर इन्फेक्टेड होता है, जैसे कि ये देखिए अच्छी लीफ है, ऐसे कोई लीफ अगर इन्फेक्टेड होता है, ये थोड़ा सा इन्फेक्टेड हुआ है लेकिन ये कोई फंगल अटैक नहीं है, तो इससे कोई दिक्कत नहीं है। बाकी लीफ अच्छा है, जितने लीफ अच्छे होंगे उतना ही लीफ रखिए, बाकी को आपको अलग कर देना है। ऐसे करके आपको थोड़ा सा देखभाल करते रहना है। फंजीसाइड आपको हर हफ्ते बरसात के टाइम, हर हफ्ते यानी कि सात दिन में एक बार स्प्रे करना है। ये देखिए मैंने फंजीसाइड स्प्रे किया था। फंजीसाइड में आप लीजिए Ridomil gold, मान लीजिए आज Ridomil gold दो ग्राम पर लीटर वाटर के हिसाब से स्प्रे करें। सात दिन बाद आप Bavistin और नहीं तो एम फोर्टी फाइव दोनों में से कोई भी एक एम फोर्टी फाइव होंगे तो दो ग्राम पर लीटर वाटर, Bavistin होंगे तो one point five gram water, one point five gram पर लीटर वाटर डिजोल्व करना है और ये फ्लावर प्लांट के ऊपर स्प्रे करना है। ओनली लीफ के ऊपर स्प्रे करना है, फ्लावर के ऊपर स्प्रे नहीं करना है। Confidor आप एक बार यूज करें, Confidor one M L per litre water spray करना है और दस दिन अंतर से करेंगे। आज Confidor स्प्रे करेंगे, दस दिन बाद एक बार टफगर यूज करें और रोगर। इनकेस अगर Intrepid है तो सबसे अच्छा है, एक बार Confidor एक बार Intrepid. Intrepid two M L per litre water, Tufgar या Rogar two M L per litre water dissolve करें, ये फ्लावर प्लांट के ऊपर स्प्रे करें और कोशिश करें कि हैवी रेनफॉल से ये फ्लावर प्लांट को बचा के रखें। हैवी रेनफॉल हो रहा है या रेनफॉल हो रहा है, आप खुले आसमान के नीचे नहीं रखेंगे। ये पॉट को आपको शेड में रखना है। इनकेस अगर हैवी रेनफॉल हो रहा है वो कंडीशन में आप इंडोर शिफ्ट कर दीजिए। हैवी रेनफॉल जिस टाइम कम हो जाएंगे उस टाइम थोड़ा सा आप बाहर लाइए। इनकेस अगर सॉइल ड्राई हो चुका है उस टाइम आप इसमें बारिश की वाटर दीजिए तो आपकी फ्लावर प्लांट की जो ग्रोथ है, ग्रोथ काफ़ी अच्छा होगा। बारिश की पानी इसकी लीफ में लगने से इसकी लीफ धीरे धीरे करके ड्राई होना चालू हो जाते हैं, गलने लगता है, सड़ने लगता है और फंगस की अटैक होता है और हमारी फ्लावर प्लांट बिल्कुल बीमार हो जाते हैं। इसलिए बारिश की पानी ना लगे, इसको ध्यान रखिएगा। जहाँ तक हो सके आप बारिश की पानी से बचा के रखिएगा और कुछ फर्टिलाइज़र देते रहना, मल्टीपल Micronutrient हमको स्प्रे करते रहना है। ये देखिए हल्का सा क्लोरोसिस देख रहा है। मल्टीपल Micronutrient में उत्कर्ष की कम्बी टू और नहीं तो एम्पॉक्सिलिन कम्बी टू, दोनों में से कोई भी एक लीजिए। दो M L per litre water dissolve करना है। दस से पंद्रह दिन अंतर से एक बार स्प्रे करें, बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं होता। इसके बाद भी अगर क्लोरोसिस ख़त्म नहीं होता है तो वो कंडीशन में आपको चिलेटेड आयरन यानी कि एफी ग्रो 1.5 ग्राम वाटर डिजल्व करना है और फ्लावर प्लांट के ऊपर, लीफ के ऊपर स्प्रे कर देना है। एक से दो बार स्प्रे करेंगे, आज स्प्रे कर देंगे, सात दिन बाद एक बार स्प्रे करेंगे तो आपकी फ्लावर प्लांट की लीफ क्लोरोसिस सही हो जाएगा। कुछ पीजीआर आप अपने गार्डन में जब स्प्रे करते हैं उस टाइम थोड़ा सा पीजीआर यानी कि Biovita X और नहीं तो Omega gold plus दो M L per litre water dissolve करना है, ये फ्लावर प्लांट के ऊपर स्प्रे कर देना है। और अभी कोई भी ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र इसमें अप्लाई नहीं करेंगे, लिक्विड फर्टिलाइज़र तो देंगे ही नहीं, क्योंकि हमारे पॉट की जो सॉइल है काफ़ी ज़्यादा सॉगी है, इसलिए हमको कोई भी लिक्विड फर्टिलाइज़र अप्लाई नहीं करना है। हम सिर्फ अभी केमिकल फर्टिलाइज़र देंगे। केमिकल फर्टिलाइज़र में आप NPK nineteen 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 लीजिए, बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेंगे। ये देखिए N P K nineteen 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 आप अगर N P K nineteen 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 दो ग्राम प्लस दो ग्राम Epsom salt ऐड करेंगे। ऐड करने के बाद एक पॉट में आप दे सकते हैं और अगर पॉट में नहीं देना चाहे तो आप स्प्रे भी कर सकते हैं। स्प्रे करेंगे तब भी आपको अच्छा रिजल्ट मिलेंगे और आप अगर पॉट में देना चाहेंगे तब भी अच्छा रिजल्ट मिलेंगे। लेकिन दो ग्राम किस पॉट में देंगे? अगर आठ से लेके दस इंच की पॉट होंगे। मेरे पॉट की साइज़ सिक्स इंच है। ये देखिए ओनली छः इंच, सिक्स इंच की एक पॉट है। तो इसमें हमको एक ग्राम N P K nineteen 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 और एक ग्राम Epsom salt देना है। तो मैं दोनों को ऐड करके दो दो ग्राम की ऐड करेंगे और दोनों प्लांट को डिवाइडेड करके दे देंगे। ये देखिए Epsom salt है, यहाँ से हमको Epsom salt लेना है आधा चम्मच, आधा चम्मच यानी कि दो ग्राम, दो से ढाई ग्राम, ये आधा चम्मच ले लिए है। N P K nineteen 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 हमको लेना है आधा चम्मच। ये देखिए आधा चम्मच हो चुके हैं। ये दोनों को हमको मिक्स कर लेना है। ये फर्टिलाइज़र हम वाटर के साथ डिज़ोल्व करके ज़रूर देते, इनकेस अगर Rainy season नहीं होता। और ये जो फर्टिलाइज़र है, ये फर्टिलाइज़र के साथ अभी आप एक चम्मच ऐड कर लीजिए NEEM KHALI. ये देखिए, ये देखिए NEEM KHALI है, तो यहाँ से हम एक चम्मच NEEM KHALI लेंगे, ओनली एक चम्मच। एक चम्मच NEEM KHALI ऐड कर दिए हैं। NEEM KHALI में कुछ एंटी फंगल और एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टी रहते हैं। Rainy season होने के कारण फंगस और बैक्टीरिया बहुत ज़्यादा रहते हैं। ये देखिए अब दोनों पॉट में हमको डिवाइडेड करके ऐसे करके दे देना है। और अभी हमको गुराई भी नहीं करना है, सिर्फ देना है और वाटरिंग भी नहीं करना है। ये हमने एक पॉट में दे दिए हैं, बाकी जो बचा हुआ है ये हमको दूसरे पॉट में देना है।
ये मैंने दोनों पॉट में दे दिए हैं। और अभी आपको वाटरिंग बिल्कुल नहीं करना, क्योंकि सॉइल गीली होने के कारण धीरे धीरे करके ये जो फर्टिलाइज़र है डिज़ोल्व हो जाएंगे और हमारे फ्लावर प्लांट को मिलना स्टार्ट हो जाएगा। ऐसे करके आप अगर केयर करेंगे तो आपके फ्लावर प्लांट बचा रहेगा और बहुत ही अच्छा भी रहेंगे, हेल्दी भी रहेंगे, न्यू न्यू लीफ आएंगे और फ्लावर भी आएंगे। कोई भी क्वेरी है तो आप लोग कमेंट्स बॉक्स में जाके कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा, आप लोगों को पूरे कमेंट्स की आंसरिंग कर दिया जाएगा। और जो भी फर्टिलाइज़र मैं यूज़ करता हूँ या देते हैं, आप लोगों को सजेस्ट करते हैं, फर्टिलाइज़र, पेस्टिसाइड, इंसेक्टिसाइड सभी का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दूंगा। इनकेस अगर आप लोगों को परचेस करना है, आपके पास नहीं है, तो वो कंडीशन में आप वहाँ पर जाके परचेस कर सकते हैं, लिंक से आप परचेस कर सकते हैं, आपको अलग से ढूंढने की कोई भी ज़रूरत नहीं पड़ेगा। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया है, और अगर पसंद आते हैं तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और सब्सक्राइब जरूर कर देना। साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो लेकर आऊँ आप तक तुरंत पहुँच सके। दोस्तों आज यही तक है, इसके बाद फिर मिलेंगे नए टॉपिक के साथ, नया जानकारी लेकर आएंगे। Thanks for watching.